हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं गोभी के परांठे। गोभी के परांठे सर्दियों में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं। तो मैंने यहाँ पर आधा के जी गोभी को कट कर लिया है। आज इस गोभी को हम चोकर के अंदर ग्रेट करेंगे। हम यहाँ पर कद्दूकस नहीं किया है, साथ ही में मैंने थोड़े से प्याज को भी कद्दूकस यानी कि उसमें ग्रेटर में कर लिया है, चोकर में जो हमारी सब्जी कट करने वाला आता है चोकर। अब इसको मैं अच्छा सा धोकर मैंने वॉश कर लिया था और अब इसमें कुछ मसाले मिलाएंगे। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले इसमें जो प्याज को किया था चोकर वो डाल दिया है। अब इसके अंदर अब कुछ मसाले ऐड करते हैं। तो मसालों में सबसे पहले हम डाल देंगे इसके अंदर थोड़ा सा नमक। हम सबसे लास्ट में डालेंगे क्योंकि परांठे जब भी बनाते हैं तो नमक क्या होगा इसके अंदर गोभी के अंदर पानी छोड़ देगा, तो इसकी वजह से यहाँ पर मैंने हरी मिर्ची डाल दी है। तो नमक को सबसे लास्ट में ऐड करते हैं। तो अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक इसलिए डाल दिया है इसमें, और ताकि जो थोड़ा बहुत पानी एक्स्ट्रा वो भी निकल जाएगा। और इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल दी है और यहाँ पर हरा धनिया डाल दिया है। साथ में अच्छा से इसको मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद में इधर हमने जो रोटियों का आटा हम नॉर्मल लगाते हैं वही आटा इसमें के लिए हमने लगा के रख लिया है। थोड़ा सा सख्त आटा लगाएंगे जैसे हम पूरियों का लगाते हैं उस तरीके से। हमारी जो टफिंग है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है गोभी के परांठे के लिए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से इसको अच्छा सा मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में अब चलिए परांठा बनाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये गोभी के परांठे की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा। गोभी का परांठा सभी को अच्छा लगता है तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको मेरी ये गोभी के परांठे बनाने की रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। देखिए, इस तरीके से आटे की एक लोई बना लेते हैं और इसमें इसमें इस तरीके से हम टफिंग भर देंगे और इसको इस तरीके से दबाते दबाते हुए हम इस लोई को अच्छा सा कवर कर देंगे ताकि जो हमारी टफिंग है वो बाहर ना निकले। और बहुत ही टेस्टी हमारी ये गोभी के परांठे बनकर तैयार हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से। अब इसको हमें हल्के हाथों से बेल लेना है और परांठे को तवे पर सेकना है। तो देखिए कितना टेस्टी हमारा परांठा बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैं परांठे को तवे पे डाल देती हूँ और कितना प्यारा और हमारा टेस्टी जो हमारा गोभी का परांठा है वो बनकर तैयार होगा। अभी इसकी तरफ चारों तरफ हम घी डाल देते हैं और घी डालकर इसको अच्छा सा सेक लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना शानदार हमारा गोभी का परांठा बनकर तैयार हुआ है। तो कितना अच्छा लग रहा है। इस तरीके से आप सारे गोभी के परांठे बना लेंगे और इसको दही के साथ जैसे भी आप खाना चाहते हैं ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दही के साथ इसको सर्व कर देती हूँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और ये देखिए परांठा हमारा तैयार हो चुका है। इसी प्रकार से मैं सारे परांठे सेक लूँगी और टेस्टी से हमारे परांठे बनकर तैयार हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक ऐसी सिंपल सी आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, bye bye, take care. Comment करके जरूर बताएं आज की रेसिपी आपको कैसी लगी।